हेलो एंड वैलकम टू माइ चैनल स्पार्क स्टेनोग्राफर जैसा कि आप देख सकते हैं एक इंपोर्टन नोटिस आया है SSC स्टेनोग्राफर ग्रेट C&D एग्जामिनेशन 2018 को लेकर इस शिफ्ट में आप देख सकते हैं जैसा बताया गया था शिफ्ट 1 ऑफ स्टेनोग्र स्टेनोग्राफर ग्रेट C&D एग्जामिनेशन 2018 विच वोस हैंड फ्रॉं तो त्वेल नून ओन फाइफ फैब 2019 जो की एक्जाम हैस बीन कैंसल वह एक्जाम आपका कैंसल हो गया है एंड इस री शेड्यूल तो बी हैल ओन एफ फैब 2019 फ्रॉं फ्रॉं प्रॉं प्रॉं प 5 पि-e-m ट्लियर यह आपका शिफ्ट वन में एग्जाम देखा गया है वो जो एक्जाम था जो लिफ्ट में 10 टु ट्वेल नून को व्कु फिफ्थ ऑफफ को वह एक्जाम केंसल हो गया है और वह एक्जाम अब होगा आपका 8th fab 2019 को 3 p.m. to 5 p.m. okay it may be notified noted that re-examination of the shift on 8th to 2019 will be only conducted for the candidates who appeared in shift 1 जो भी candidates shift 1 में appeared हुए थे यह सरफ उन ही का cancel हुआ है यह exam उनका ही दुबारा होगा ठीक है the examination of this shift has been cancelled because reason क्या था? because of the inadvertent enabling of e-calculator on candidates console जो भी आप exam shift चल रहा था उस shift में उसका reason यही था कि वो properly work नहीं कर रहा था ठीक है system आपका तो इस वज़े से candidates को inconvenience हुई थी बहुत जादा तो इसके regarding आपका वो exam था जो first shift का वो cancel कर दिया गया है यह basically आपका SSC की notification में आया है यह fake news नहीं है friends यह real news है तो आप सभी इसे देख लीजेगा और जिनका भी first shift में हुआ है वो अब 8th fab को next shift के लिए जो second shift है इसकी 3 to 5 उसके लिए prepare हो जाएए ठीक है paper का level आपको पता ही है easy to moderate है easy भी नहीं कहूंगी but moderate level का है तो आप उसके लिए अपने आपको prepare कर लीजिए ठीक है friends यह fake news नहीं है आपका exam दुबारा से होगा और रही बात admit card की तो आपका admit card का जो notice है वो भी आ जाएगा ठीक है तो उसके regarding भी आपको बता दिया जाएगा ओके फ्रेंड्स इसके लिए आपका fresh admit card ही आएगा ठीक है पुराना नहीं new admit card आएगा ठीक है so friends all the very best for your next shift or next day exam thank you for watching thank you for being with me